आयोध्या जीतकर सपा ने फेल किया बीजेपी का राममंदर कार्ड हार से भविश के चुनावू पर सीधा सर लोकसवा चुनाव में भाजपा के नाक की सीट रही आयोध्या को जीतकर सपा ने भाजपा के राममंदर मुद्द को फेल कर दिया है साथ ही भविश में ओने वाले चुनावू की दिशा भी बदलते हुए ये संकेत दिया है कि अब यहां राम मंदिर मुद्दा नहीं बचा है। चुनावू में फते के लिए अन्ने मुद्दो पर बात करने से ही बात बनेगी। सुप्रिम कोट के फैसले के बाद 5 अगस्त 2020 को शीराम जन्म भूमी मंदिर के भूमी पूजन के साथ ही 2024 के आम चुनावों की भाजपा ने नीव डाल दी थी। बीच पीच में आयोध्या आकर प्रधान मंतरी नरिंद्र बोदी इस मुद्दे को ताजा करते रहे। 22 चनवरी को मंदिर के उधगाटन और प्रांट पतिस्ट्रा के बाद से ही देश के कोने कोने से निताओं को यह लगाता है। 22 चनाव में आयोध्या फते के लिए बड़ा प्रियोग किया फैजबात आयोध्या लोकसवा सीट सामान सीट है या आम तोर पर हर लोकसवा चुनाव में अगड़े और पिछड़े के बीच समी करण साधा जाता रहा है। पिछली बार भाजपा से लल्लू सिंग थे तो सप पर पासी विरादरी का करीद देड़ लाख वोट वेंक है इतना ही नहीं इस लोकसवा चेत्र में कुर्मी और निशाद भी भरपूर है। और अवदेश प्रशाद के लिए जैट प्लस ट्रेडिंग की सुरक्षा की मांकी है। अपने भेज़े गए पत्र में उन्होंने का कि सोशल मीडिया सहेत संचार के माद्यों में आयोध्या की निवासियों पर असेच करने वाली तिपड़िया वा धंकिया दी जा रही है। ऐसे में उन पर कभी भी कोई सुन्योजित अनोनी या असमाने घटना हो सकती है। पूर्व में भी इस प्रकार की घटनाएं हो चुकी हैं अन्तदै अवदेश प्रशाद को सुरक्षा की दरस्टी से जैट प्लस सुरक्षा प्रदान की जाए। बतादे की लोकसवा चुना अवसे पहले भाजपनेता यूपी की सभी 80 सीटों पर जी दर्ज करने का दावा कर रहे थे। फैजबाद लोकसवा सीट के परिणाम ने सभी को चौका दिया।